प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। आइए हम आज का अध्याय प्रारंभ करते हैं। हमारे अध्याय का नाम है कर्म कारकम। कर्म कारक, जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। जैसे बच्चा फल खाता है, यहाँ फल कर्म है। कर्म कारक का चिन्ह को है तथा कर्म कारक में द्वितीया विभक्ति का प्रयोग होता है। उपर्युक्त वाक्य का संस्कृत में अनुवाद इस प्रकार होगा, बालकः फलम खादति। अकारांत पुल्लिंग शब्दों के साथ द्वितीया विभक्ति के रूप लिखने के लिए मूल शब्द के बाद तीनों वचनों में क्रमशः अम, औ तथा आन जोड़ा जाता है। प्यारे विद्यार्थियों, हमें यहाँ पर ध्यान देना है, कर्म कारक में द्वितीया विभक्ति का प्रयोग होता है। कर्म कारक का जो चिन्ह होता है वो को होता है। जैसे कि हमने एक वाक्य पढ़ा, बालकः फलम खादति। यहाँ पर कर्ता है हमारा बालक, फल है हमारा कर्म और खादति हमारी क्रिया। हम सभी ने इससे पूर्व कर्ता कारक अर्थात प्रथमा विभक्ति का प्रयोग पढ़ा था, जहाँ पर कर्ता कारक में प्रथमा और उसके साथ प्रयोग होने वाली क्रिया भी एक वचन की होती है। तो यहाँ पर भी बालकः यहाँ पर कर्ता है जो प्रथमा विभक्ति का है और एक वचन में प्रयोग हुआ है और खादति उसी कारण यहाँ पर एक वचन में प्रयोग हुई है। अब यहाँ पर फलम अर्थात जो हमारा कर्म है वो द्वितीया विभक्ति में प्रयोग हुआ है और हम सभी ने पढ़ा है कि कर्म अर्थात को अर्थात बालकः फलम खादति, बालक फल को खाता है। जहाँ पर हम को का प्रयोग करेंगे वहाँ पर द्वितीया विभक्ति का प्रयोग निश्चित होगा। जैसे देवम देवौ देवान, रामम रामौ रामान, ये यहाँ पर पुल्लिंग द्वितीया विभक्ति का रूप है। देवम देवौ देवान, देवम एक वचन, देवौ द्विवचन और देवान बहुवचन। रामम रामौ रामान क्रमशः एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के द्वितीया विभक्ति के रूप लिखने के लिए मूल शब्द के बाद तीनों वचनों में क्रमशः आम, ए तथा आहा जोड़ा जाता है। जैसे लताम, लते, लताहा, रमाम, रमे, रमाहा। अकारांत नपुंसकलिंग शब्दों के द्वितीया विभक्ति के रूप लिखने के लिए मूल शब्द के बाद तीनों वचनों में क्रमशः अम, ए तथा आनी जोड़ा जाता है। जैसे फलम, फले, फलानी, पुस्तकम, पुस्तके, पुस्तकानि।
प्यारे विद्यार्थियों तो आप सभी ने देखा पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग के द्वितीय विभक्ति के जब हम रूप बनाते हैं तो उसके अंदर क्रमशः इन को जोड़ा जाता है। अब आइए हम इनका वाक्य प्रयोग देखते हैं। छात्राः अध्यापिकां नमन्ति। छात्राः अध्यापिके नमन्ति। छात्राः अध्यापिकाः नमन्ति। प्यारे विद्यार्थियों, आप अगर यहाँ इसका हिंदी अनुवाद देखेंगे तो बनेगा छात्राः सभी छात्राएँ अध्यापिकाम अर्थात अध्यापिका को नमन्ति नमस्कार करते हैं, प्रणाम करते हैं। छात्राः अध्यापिके नमन्ति, सभी छात्राएँ दो अध्यापिकाओं को नमस्कार करते हैं। छात्राः अध्यापिकाः नमन्ति, सभी छात्राएँ सभी अध्यापिकाओं को नमस्कार करते हैं। सैनिकाः देशं रक्षन्ति, सभी सैनिक देश की रक्षा करते हैं। सैनिकाः देशौ रक्षन्ति, सभी सैनिक दो देशों की रक्षा करते हैं। सैनिकाः देशान् रक्षन्ति, सभी सैनिक सभी देशों की रक्षा करते हैं। छात्राः पुस्तकं पठन्ति, सभी छात्र पुस्तक पढ़ते हैं। छात्राः पुस्तके पठन्ति, सभी छात्र दो पुस्तक पढ़ते हैं। छात्राः पुस्तकानि पठन्ति, सभी छात्र सभी पुस्तकें पढ़ते हैं। अम्बा देवालयम् अगच्छत्। अम्बा अर्थात माँ, देवालयम मंदिर, अगच्छत गई। सा भोजनम अपचत, उन्होंने भोजन बनाया। सा जलम भोजनम च अयच्छत, उन्होंने जलम भोजनम च जल और भोजन अयच्छत दिया। त्वं कृषि कार्यं करोषि, तुम कृषि कार्य करते हो। कृषि कार्य अर्थात खेती करते हो। त्वं बीजानि वपसि, तुम बीजों को बोते हो। त्वं क्षेत्रं कर्षसि, तुम खेत में कर्षसि अर्थात खेती करते हो, जोतते हो। त्वं कठोर परिश्रमं करोसि, तुम कठोर परिश्रम करते हो। छात्राः विद्यालयम् अगच्छन्, छात्र विद्यालय गए। शिक्षक छात्रान् अपाठयत्, शिक्षक ने छात्रों को पढ़ाया। सह पाठम अपाठयत्, उन्होंने पाठ पढ़ाया। वयम ईश प्रार्थनां कुर्मः, हम सभी ईश्वर की प्रार्थना करते हैं। वयम राष्ट्रध्वजं नमामः, हम सभी राष्ट्रध्वज अर्थात हमारे देश का जो तिरंगा है उसे नमामः नमस्कार करते हैं, प्रणाम करते हैं। वयम राष्ट्रगानं गायामः, हम सभी राष्ट्रगान गाते हैं।
प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी ने यहाँ पर अभी वाक्य प्रयोग के अंदर देखा कि किस प्रकार कर्म कारक का प्रयोग किया गया है। हम सभी विशेष रूप से यहाँ ध्यान रखेंगे कि कर्ता कारक में प्रथमा और कर्म कारक में द्वितीय विभक्ति होती है। क्रमशः कर्ता कारक का जो चिन्ह होता है वो ने होता है और कर्म कारक का जो चिन्ह होता है वो को होता है। मैं आशा करता हूँ कि आपको यह पाठ समझ आया होगा। आप भी अपने स्तर पर इसका अभ्यास जरूर कीजिएगा।